तो स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चैनल पर। हम लोग general science डिस्कस कर रहे हैं, तो आज फिजिक्स का लेक्चर नंबर थ्री है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लीनियर स्पीड के बारे में, ठीक है। तो लीनियर स्पीड होती क्या है? देखिए, आप जब कोई भी सर्कुलर मोशन में आप मूव कर रहे हैं तो आपकी यहाँ लीनियर स्पीड होती है। किस तरह से? देखिए, आप यहाँ से आपका पेरिफेरल कितना होता है? टू पाई आर होता है। अगर आप इस सर्कल को काट के स्ट्रेट लाइन बनाते हैं तो आपका ये डिस्टेंस कितना होगा? जितना आपका पेरिफेरल होगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा? टू पाई आर होता है, ठीक है। इसका डिस्टेंस होता है टू पाई आर, जिसको पेरीमीटर बोलते हैं। तो टू पाई आर और आपका टेंजेंशियल वेलोसिटी क्या होती है? वी, ठीक है। तो बताइए वी कैसे निकलेगी? यहाँ से यहाँ तक आपका मूव करने में टाइम टी लग रहा है, मैंने बताया था टाइम पीरियड होता है। और यहाँ से आपका पेरीमीटर है टू पाई आर, तो टेंजेंशियल वेलोसिटी होती है two pi r by time period, ठीक है। तो टू पाई बाई टी क्या होता है? टू पाई बाई टी होता है कि ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी, और ये आपका रेडियस आर हो गया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आते हैं, Newton laws of motion. Newton laws of motion होती क्या है? देखिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए, न्यूटन को द फादर ऑफ फिजिक्स कहते हैं, ठीक है। और ये जो लॉज ऑफ मोशन है, इनके बारे में इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसमें, सॉरी, जिसका नाम है प्रिंसिपिया, जिसका नाम है प्रिंसिपिया, और, और ये सोलह सौ सतासी ईस्वी में लिखी गई थी, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं फर्स्ट लॉ होती क्या है। फर्स्ट लॉ होती है कि सपोज कोई बॉडी रेस्ट में है, ठीक है, तो जब तक इस पे आप एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहे हैं तब तक ये बॉडी मूव नहीं करेगी।
सिमिलरली कोई बॉडी मूव कर रही है भी वेलोसिटी से, तो ये बॉडी तब तक नहीं रुकेगी जब तक आप इस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं कर देते, ठीक है। तो इसी तरह फर्स्ट लॉ क्या है, every body maintains its initial state of rest और motion with uniform speed on a straight line unless an external force acts on it. समझ में आ गया? चलिए आगे चलते हैं। ये जो फर्स्ट लॉ है ये इसको गैलीलियो भी कहते हैं, ठीक है, या फिर लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं, क्योंकि इनर्शिया का जो कॉन्सेप्ट है it's similar to first law. देखिए, property of body by virtue of which the body opposes change in the initial state of rest और motion with uniform speed on a straight line, ठीक है। देखिए यूनिफॉर्म स्पीड मतलब ही उसका एक्सेलरेशन नहीं है, एक्सेलरेशन अगर नहीं है तो उस पर फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा है, तो वो बॉडी या तो रेस्ट में रहेगी या तो मोशन में रहेगी, दोनों का मीनिंग सेम है। फर्स्ट लॉ बोलिए या फिर इनर्शिया बोलिए। Inertia are two types, rest और मोशन। रेस्ट के लिए इनर्शिया ऑफ रेस्ट होती है, मोशन के लिए इनर्शिया ऑफ मोशन होती है। देखिए कुछ एग्जांपल देख लेते हैं इनर्शिया के बारे में, ठीक है। देखिए जब आप कार या ट्रेन में बैठे हुए होंगे तो सडनली ट्रेन या कार जब स्टार्ट होती है तो आप पीछे की ओर हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपका इनर्शिया काम करती है। देखिए आप यहाँ पे बैठे हुए हैं तो कार आगे जा रही है, सडनली स्टार्ट हो गई, और आपका बॉडी क्या चाहता है कि आप रेस्ट में रहे, आप तो मूव होना नहीं चाहते, तो आप रेस्ट में ही रहना चाहते हैं, लेकिन ये मूव हो गई तो इसलिए आप पीछे की ओर झुक जाते हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर आप मोशन में हैं, किसमें, रनिंग हॉर्स स्टॉप, मतलब वो दौड़ते दौड़ते रुक जाती है। मान लीजिए कोई घोड़ा दौड़ रही है, आप उसके ऊपर हैं और वो रुक जाती है, तो आप आगे की ओर झुक जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी चाहती है कि आप मोशन करें, लेकिन आपका हॉर्स रुक जाता है तो डेफिनेटली आप आगे की ओर झुक जाते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
ये जो न्यूटन का फर्स्ट लॉ है ये फोर्स के बारे में बताता है। First law gives the definition of force. ठीक है, एक्चुअली फोर्स होती क्या है? Force is the force is that external cause which where acts on a body, जो एक बॉडी पर एक्ट होने पे उसका स्टेट चेंज करने की कोशिश करती है। ठीक है, फोर्स एक एक्सटर्नल कॉज है जो किसी बॉडी पर एक्ट होने पर, लगने पर उसका जो स्टेट है या तो रेस्ट में है या मोशन है, मोशन में उसे चेंज करने की कोशिश करती है, उसे ही आप फोर्स कहते हैं। जैसे, जैसे कोई बॉडी है, आप इस पर कोई फोर्स लगाएँगे तब जाके ये मूव करेगी, तो ये मूव करने के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल है? फोर्स। तो वही इसका स्टेट कौन चेंज कर रहा है? फोर्स। तो यही होता है फोर्स। चलिए मोमेंटम के बारे में जान लेते हैं। मास इनटू वेलोसिटी। मोमेंटम होती क्या है? जब भी आप मास को वेलोसिटी के साथ प्रोडक्ट करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो आपका मोमेंटम आ जाता है। लेकिन आपको पता है momentum only for moving body. Definitely अगर बॉडी रेस्ट में है तो आपकी वेलोसिटी क्या है? ज़ीरो। अगर वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगी तो मोमेंटम क्या हो जाएगा? ज़ीरो। तो इसीलिए ये केवल मूविंग बॉडी के लिए होती है। ठीक है, इसका ऐसा यूनिट क्या होगा? देखिए मास होती है केजी, ठीक है, और वेलोसिटी होती है मीटर पर सेकंड, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, केजी मीटर पर सेकंड। ठीक है, वेलोसिटी का यूनिट होता है मीटर पर सेकंड और मास का केजी, तो हो गया आपका केजी मीटर पर सेकंड। चलिए अब न्यूटन सेकंड लॉ की तरफ चलते हैं। The rate of change in momentum of a body is directly proportional. मतलब क्या होती है? The rate of change of momentum of a body means, देखिए rate of change in momentum क्या होता है? D V by D T. ठीक है, ये क्या होती है? देखिए आप लोग को शायद ये डिफ्रेंशिएशन समझने में दिक्कत हो सकती है कि D V by D T होती क्या है। आप सिंपल लैंग्वेज में समझिए, वेलोसिटी बाय टाइम, इसको रेट कहते हैं। ठीक है, rate of change of momentum, देखिए D V by D T rate of change of velocity होती है जिसको एक्सेलरेशन बोलते हैं। तो rate of change of velocity को जब मास के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये rate of change of momentum हो जाती है। तो rate of change of velocity acceleration कहते हैं, तो ये फोर्स की, फोर्स का मैग्नीट्यूड बताता है, तो force equal to mass into acceleration होती है। ठीक है, तो सेकंड लॉ आपका फोर्स का मैग्नीट्यूड के बारे में बताती है और फर्स्ट लॉ आपका डेफिनेशन बताती है। ठीक है, चलिए अब आते हैं Newton third law. Third law क्या होती है? To every action there is an equal and opposite reaction. जब आप किसी बॉडी पर कोई फोर्स अप्लाई करते हैं तो ये बॉडी भी आप पर कुछ फोर्स अप्लाई करेगी। यह है न्यूटन थर्ड लॉ। समझ में आ गया? जैसे स्विमिंग के बारे में बात कर लेते हैं, रिकॉयल ऑफ ए गन के बारे में बात कर लें। स्विमिंग में आप देखे होंगे आप क्या करते हैं, आप जब स्विमिंग करते हैं तो जो तालाब का पानी है आप पानी को पीछे धकेलते हैं। जब आप पानी को पीछे धकेलते हैं तो पानी आपको आगे ले जाती है। तो देखिए इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, आप आगे जा नहीं जाते हैं, आप पहले पानी को पीछे धकेलते हैं तो पानी भी आपको धकेलती है और इसी तरह आप आगे मूव कर जाते हैं। ये Newton third law of motion. ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखिए एक कॉन्सेप्ट है, principle of conservation of linear momentum. Linear momentum आप जानते हैं मास इंटू वेलोसिटी होती है, लेकिन कंजर्वेशन का क्या मतलब होता है? देखिए कंजर्वेशन का मतलब होता है लॉस नहीं होती है, जो इनिशियल होती है वो फाइनल होती है। मतलब इनिशियल में जितना आपका मोमेंटम होगा आपको फाइनल मोमेंटम भी उतना ही होगा। जिस तरह से देखिए डेफिनेशन क्या है, if no external force acts on a system of body the total linear momentum of the system of body remains constant. ठीक है, आपका कांस्टेंट रहता है, लॉस नहीं होता है। जैसे कोई एग्जांपल ले लेते हैं, मान लीजिए दो बॉडी है या बॉल एनीथिंग, ठीक है, दो बॉडी है, तो बॉडी अपनी ओर मूव कर रही है एक दूसरे की ओर, ये we one velocity से और ये we to velocity से, इसका मास एम वन है, इसका मास एम टू है। ठीक है, तो बिफोर कॉलिजन, देखिए बिफोर कॉलिजन उसका मोमेंटम क्या होगा टोटल, इसका मोमेंटम होता है एम इंटू we, इसका भी एम इंटू we, तो दोनों का ऐड हो जाएगा क्योंकि एक सिस्टम है, तो M one V one plus M two V two, ये बिफोर कॉलिजन है, मतलब ये इनिशियल मोमेंटम है। वहीं अगर कॉलिजन होने के बाद बाद की बात करें, मान लीजिए ये पहला बॉडी कॉलिजन होने के बाद इधर जा रही है, सेकंड बॉडी कॉलिजन होने के बाद इधर जा रही है, जिसका मास है एम वन। देखिए मास तो चेंज नहीं होगी, हाँ वेलोसिटी चेंज हो सकती है, V one dash and second velocity V two dash, ठीक है। आफ्टर कॉलिजन क्या होगा, M one V one dash plus M two V two dash, इसका linear momentum mass into velocity plus इसका linear momentum mass into velocity, ठीक है। तो वो गया। देखिए अब कंजर्वेशन की बात कहते हैं कि कंजर्वेशन होती क्या है, इनिशियल इक्वल्स टू फाइनल। तो बताइए इनिशियल में क्या था, M one V one plus M two V two, final में क्या था, M one V one dash plus M two V two dash. तो इसको कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम बोलते हैं। और आपको पता होना चाहिए कि ये जो रॉकेट है, rockets works on the principle of conservation of linear momentum, ठीक है। तो अब नया कॉन्सेप्ट है इम्पल्स। हम लोग इम्पल्स के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। इम्पल्स होती क्या है? देखिए जब बहुत ज़्यादा force, when a large force act on a body for a small time, बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन टाइम के लिए एक्ट होती है, the force is called impulse. जैसे आप लोग थंडरिंग के बारे में जानते होंगे, बिजली कड़कती है तो क्या है, वह इम्पल्स है। आपको बहुत शॉर्ट टाइम के लिए बहुत ज़्यादा फोर्स अप्लाई होती है, उसमें बहुत ज़्यादा करंट होता है, तो इम्पल्स का वो सबसे बेस्ट डेफिनेशन है। इम्पल्स होती क्या है, फोर्स इनटू टाइम, ठीक है। बस इम्पल्स होती फोर्स इनटू टाइम, जिसको चेंज इन मोमेंटम भी कहते हैं। चलिए जो नया दो कॉन्सेप्ट है, सेंट्रीपेटल फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, देख लेते हैं उसे। देखिए अगर कोई बॉडी आपका सर्कुलर मोशन में मूव कर रही है तो उसमें सेंटर की तरफ एक फोर्स काम करती है, जिसे हम लोग सेंट्रीपेटल फोर्स कहते हैं, जिसका वैल्यू होता है M V square by R. ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा कि कोई बॉडी जब सर्कुलर मोशन कर रही है तो सेंटर की तरफ उसकी एक फोर्स एक्ट होती है, लगती है, जिसको हम लोग सेंट्रीपेटल फोर्स कहते हैं और जिसका मैग्नीट्यूड वैल्यू होता है mass into velocity square by radius. ठीक है, रेडियस किसका? अरे सर्कुलर मोशन कर रही है तो रेडियस तो होगा ना उसका। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है? देखिए सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक सूडो फोर्स होता है। सूडो फोर्स मतलब उसको फिजिकली उसका एग्जिस्टेंस नहीं है, जस्ट उसको इमेजिन करते हैं।
देखिए अब थर्ड लॉ अभी पढ़े। थर्ड लॉ क्या होता है कि किसी भी एक्शन के अपोजिट रिएक्शन होता है। मतलब अगर सेंटर की ओर कोई फोर्स लग रही है तो सेंटर से अवे भी कोई फोर्स लगेगी, इक्वल एंड अपोजिट। तो जो सेंटर की ओर फोर्स लग रही है उसको सेंट्रीफ्यूगल बोलेंगे, सेंट्रीपेटल फोर्स बोलेंगे, और जो सेंटर से आउटवर्ड बाहर की तरफ लग रही है उसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बोलेंगे। तो I think आपको समझ में आ गया होगा सेंट्रीफ्यूगल क्या होता है। एक सूडो फोर्स होता है जो बाहर की ओर लगती है, और ये किससे आया? ये आया third law of motion, equal and opposite reaction. ठीक है, तो चलिए यहीं पे हम लोग अपना लेसन एंड करते हैं। तो आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको लेक्चर कैसा लगा। ओके, thank you. जय हिंद, जय भारत।